हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों, यूपी यानी Uttar Pradesh के मॉपअप राउंड में सिर्फ कुछ घंटे ही बच गए हैं। जी हाँ, आज है 28 तारीख और कुछ ही घंटों में 29 तारीख यानी 29 मार्च जो है वो लग जाएगा। ऐसे में कुछ बातों को ध्यान में रखना आपके लिए ज़रूरी है कि पूरा शेड्यूल क्या है उसको दोबारा से एक बार पढ़ना ज़रूरी है। साथ ही आपके किस स्टेट रैंक तक आपको पार्टिसिपेट करना चाहिए, यानी किस कैटेगरी के बच्चों का स्टेट रैंक क्या होना चाहिए। साथ ही गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए जो शेड्यूल है वो क्या है और प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के लिए शेड्यूल क्या है। इसके अलावा आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि जो Total Vacant seats है mop-up round के लिए वो क्या है और इसके हिसाब से जो मेरिट लिस्ट जारी हुई है उसके हिसाब से जो कट ऑफ है वो क्या जा सकता है। तो इसको ही पूरी डिटेल में हम बात करने की कोशिश करेंगे इस पूरी वीडियो में, तो बने रहिए पूरी वीडियो में। मेरा नाम है अबसार आलम और आप देख रहे हैं neetport, जहां मैं NEET के एस्पिरेंट्स को गाइड करता हूं और इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं। यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों आइए सबसे पहले हम लोग शेड्यूल पे नज़र डालते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए क्या शेड्यूल है और प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के लिए क्या शेड्यूल है और कितने टाइम स्लॉट्स में जो है आपको रिपोर्टिंग करनी।
mop-up round के शेड्यूल की अगर हम लोग बात करें तो 29 मार्च 2022 को होना है और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस के लिए जो सीटों का आवंटन या डिस्ट्रीब्यूशन है वो सुबह के 11 बजे से होगा। इसमें कौन-कौन पार्टिसिपेट कर सकते हैं तो यहाँ पे आप स्टेट रैंक वाले कॉलम में देखेंगे तो लिखा है समस्त श्रेणी के हॉरिजॉन्टल उपश्रेणी के P H, P F F, E X, N C के समस्त स्टूडेंट्स। और वहीं दूसरी बात करें तो एस टी कैटेगरी से अगर आप आते हैं तो उन सभी सारे स्टूडेंट्स और साथ ही जो स्टेट रैंक जिनका जो है 1 से लेकर 1100 तक अगर आते हैं और आप अनुसूचित जनजाति यानी एस सी श्रेणी से के अंतर्गत से आते हैं तो यहाँ पे जो स्टेट रैंक मेंशन है वो 1 से लेकर 1100 तक अगर है तो आप 11 बजे सुबह में आपको ये रिपोर्टिंग करनी है। 1 बजे की अगर हम लोग बात करें तो जिसके स्टेट रैंक जो है वो 1 से 200 तक आते हैं और आप अनरिजर्व कैटेगरी में हो, ईडब्ल्यूएस में हो या ओबीसी श्रेणी में हो तो इस 1 बजे के जो टाइम स्लॉट है वहाँ उस टाइम स्लॉट में आपको रिपोर्टिंग करनी है। ध्यान रहे स्टेट रैंक आपको ज़रूर मैच करना है, यानी 01 से लेकर 200 तक, और अनरिजर्व, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी के आप अगर स्टूडेंट हैं तब। अगर 5 बजे वाले टाइम स्लॉट की बात करें तो 5 बजे सारे स्टूडेंट जो भी रजिस्टर्ड हैं mop-up round के लिए वो आ सकते हैं। तो ये आप ध्यान रहे कि अगर आप गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए जाते हैं तो इन 3 टाइम का जो स्लॉट है उसके हिसाब से आपको रिपोर्टिंग करनी है ऑफलाइन mop-up round जो कंडक्ट होने वाला है। अब हम लोग बात करते हैं कि जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं उसका जो सीट आवंटन है वो 30 तारीख को होना है, यानी मॉपअप राउंड जो है वो 30 तारीख 30 मार्च 2022 को होना है। और अगर 11 बजे की बात करें तो यहाँ पे 11 बजे के टाइम स्लॉट में स्टेट रैंक जिसका 1 से 2000 तक है वो सभी लोग जो हैं वो इसमें शामिल हो सकते हैं। और जो भी अल्पसंख्यक मेडिकल कॉलेज में रिक्त अल्पसंख्यक श्रेणी की सीटों पर आवंटन की कार्रवाई पहले की पहले की जाएगी, मतलब ये एक स्पेशल नोटिस है। वहीं अगर हम लोग 31 तीन 2022 की बात करें तो यहाँ पे जो मेडिकल प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों की जो सीट आवंटन की प्रक्रिया है वो सुबह के 11 बजे से होगी और स्टेट रैंक जो है वो 2001 से वो की जाएगी। इसका मतलब ये है कि जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में भी जो सीट का आवंटन है वो प्योरली मेरिट बेसिस पे होगा। तो 2001 से जिसका स्टेट रैंक होगा वो दूसरे दिन रिपोर्ट करेंगे, रिपोर्टिंग करेंगे, यानी 31 मार्च तक। वहीं अगर हम लोग फर्स्ट अप्रैल 2022 की बात करें तो सुबह के 11 बजे से ये जो फिर से जो सीट सीटों का आवंटन होगा वहाँ पे जो स्टेट रैंक वाले बच्चे होंगे वो होंगे 1 से लेकर 2500 तक, यानी जितने भी रजिस्टर्ड छात्र हैं या छात्राएं हैं और प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के लिए इच्छुक हैं तो उसका जो रैंक होना चाहिए वो 1 से 2500 तक, 1 से 2500 तक जिसकी स्टेट रैंक है उनकी रिपोर्टिंग फर्स्ट अप्रैल को होनी है।
दोस्तों, टाइम टेबल और शेड्यूल के बाद अब हम लोग देख लेते हैं कि जो नंबर ऑफ सीट्स वैकेंट है अलग-अलग कैटेगरीज के लिए वो कितनी है। हालांकि ये अब तक आप जान चुके होंगे, लेकिन एक बार फिर से देखते हैं और साथ ही इसके बाद हम लोग देखने की कोशिश करेंगे कि मेरिट लिस्ट के आधार पर जो कट ऑफ है वो क्या जा सकता है, स्टेट रैंक क्या हो सकती है और साथ ही ऑल इंडिया रैंक के कितने रैंक तक सिलेक्शन हो सकता है मॉपअप राउंड।
तो इस तरह से अगर हम लोग टोटल वैकेंट सीट्स देखें मॉपअप राउंड के लिए तो अलग-अलग कैटेगरी के लिए अनरिजर्व ओपन कैटेगरी में आप देखोगे तो 55 सीट्स जो हैं ऐसे हैं वैकेंट। और वहीं अगर अनरिजर्व गर्ल्स कैटेगरी के लिए देखोगे तो 11 सीट्स अवेलेबल हैं। वहीं ओबीसी ओपन के लिए 15 सीटें अवेलेबल है और ओबीसी गर्ल कैंडिडेट के लिए 4 सीट्स जो हैं वो वैकेंट हैं। वहीं अगर हम लोग बीसी पीएच की बात करें यानी ओबीसी पीएच की बात करें तो एक सीट वैकेंट है और बीसीईएक्स की बात करें तो 2 सीटें वैकेंट हैं और एससी ओपन कैटेगरी के लिए सिर्फ और सिर्फ 5 सीट्स वैकेंट हैं। एससी एनसी की बात करें तो एक सीट वैकेंट है मॉपअप राउंड के लिए। वहीं अगर एसटी ओपन कैटेगरी की बात करें तो 2 सीटें वैकेंट है। ईडब्ल्यूएस ओपन कैटेगरी के लिए 6 सीटें अवेलेबल है और ईडब्ल्यूएस गर्ल कैंडिडेट के लिए सिर्फ और सिर्फ एक है। इस तरह से जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं वैकेंट मॉपअप राउंड के लिए वो 103 सीटें अवेलेबल है।
अगर हम लोग Expected Cut Off की बात करें तो मेरिट लिस्ट के आधार पर जो ओपन कैटेगरी का मार्क्स है वो लगभग 599 पे क्लोज हो जाएगा और जो ऑल इंडिया रैंक है वो लगभग 19,152 तक जा सकता है और स्टेट रैंक जो है वो छियासठ यानी 66 तक क्लोज हो सकता है। वहीं अगर हम लोग ओबीसी कैटेगरी ओपन की बात करें तो 597 मार्क्स पे मेरिट लिस्ट के आधार पर मान के चलिए कि इतने पे आपका क्लोज हो जाएगा मॉपअप राउंड में। ऑल इंडिया रैंक की बात करें तो 20,396 तक ये क्लोज हो सकता है ऑल इंडिया रैंक पे और स्टेट रैंक की बात करें तो 142। इसी तरह से अगर हम लोग ईडब्ल्यूएस ओपन कैटेगरी की बात करें तो 598 तक मार्क्स तक क्लोज हो सकता है। ऑल इंडिया रैंक की बात करें तो 19,867 और वहीं स्टेट रैंक की बात करें तो 102 मार्क्स पे या 102 रैंक पे क्लोज हो सकता है। एससी ओपन कैटेगरी की बात करें तो 465 मार्क्स पे क्लोज हो सकता है और ऑल इंडिया रैंक जो है वो 1,17,364। वहीं स्टेट रैंक की बात करें तो 1002 स्टेट रैंक हो सकती है। एसटी ओपन कैटेगरी की बात करें तो 321 मार्क्स पे क्लोज हो सकता है। ऑल इंडिया रैंक की बात करें तो ये रैंक जो है तीन हज-, तीन लाख सात हज़ार नौ सौ सैंतीस ऑल इंडिया रैंक जो है इस मार्क्स पे है। इसी तरह से स्टेट रैंक की बात करें तो सोलह सौ उन्यासी, सिक्सटीन हंड्रेड सेवेंटी नाइन जो है वो स्टेट रैंक पे क्लोज हो सकता है।
दोस्तों जो कट ऑफ हमने आपको बताया ये मेरिट लिस्ट के आधार पर है। मेरिट लिस्ट आपको साइट पे मिल जाएगा। यदि आपको साइट पे नहीं जाना है तो हमारे Telegram चैनल पे आपको ये लिस्ट जो है मिल जाएगा, वहाँ हम पोस्ट कर चुके हैं। इसके अलावा एक बात और जो जानना है कि यहाँ पर जितने भी मॉपअप राउंड में जिन लोगों ने भी रजिस्ट्रेशन किया है वो मॉपअप राउंड में अगर आ जाते हैं तो कट ऑफ जो है यही रहने वाला है, इससे नीचे नहीं जाएगा। लेकिन अगर कुछ लोग मॉपअप राउंड में नहीं आते हैं तब उस केसेस में जो कट ऑफ है वो थोड़ा नीचे जा सकता है। और लास्ट में आप ध्यान रखिए कि मॉपअप राउंड जो है यूपी में ये ऑफलाइन होता है। तो दोस्तों ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपके लिए। उम्मीद है ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और हो सके तो दूसरों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।